स्वागत है एक बार पुनः आप सभी छात्रों का BPSC Maker के एक नए सीरीज में। आप लोगों के डिमांड पे इस सीरीज की या फिर इस श्रृंखला की शुरुआत की जा रही है, जो कि संबंधित है current affairs टेस्ट से। आप सभी जानते हैं कि आपका जो उनहत्तरवीं BPSC एग्जाम है ये बहुत नज़दीक है। इसके संभावित तिथि या फिर प्रस्तावित जो डेट है जो आयोग की तरफ से दिया गया है, आपको ध्यान रखना है कि 30 सितंबर 2023 को ये एग्जाम आपका प्रस्तावित है। और इस एग्जाम को लेकर के आप लोगों ने डिमांड किया था कि सर current affairs का टेस्ट चला जाए, जिसमें कि बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों घटनाओं का संग्रह जो आगामी उनहत्तरवीं BPSC एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो। तो इस दृष्टिकोण को ध्यान रखते हुए हमने आपके लिए जो कि उनहत्तरवीं BPSC की बात करें तो हूबहू इसी पैटर्न पर यहाँ पर आपके लिए वीडियो फॉर्मेट में टेस्ट लाया गया है। निश्चित तौर पर ये आपकी तैयारी का सही तरीके से आकलन करेगा और ये जान पाएंगे current affairs की तैयारी आपने किस आधार पर किया है। क्योंकि इस वीडियो की बात करें तो इस वीडियो में पिछले छह महीने के current affairs के खास करके हम बात करें तीनों सेक्शन यानी कि बिहार राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तीनों सेक्शन के जो भी टॉप current affairs निकलकर सामने आए हैं उसके प्रश्नों का इसमें संकलन है। पूरे वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिए और जितने भी प्रश्नों का आप सही आंसर करेंगे वो कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे कि यहाँ पर 40 प्रश्नों में आपने कितने प्रश्नों को सही सही हल किया है। और आपको कोशिश करना है कि कम से कम 33 प्रश्न आपको यहाँ पर हल करना है, क्योंकि इस वीडियो का जो कट ऑफ मार्क्स हमने दिया है आपको यह है 33, यानी कि 33 से अगर आपका कम सही होगा तो आप इस वीडियो के आधार पर फेल समझे जाएंगे। तो BPSC में जिस प्रकार से 40 प्रश्न पूछे जाते हैं उसी पे हमने इसे डिजाइन किया है। निश्चित तौर पर आपको एक प्रकार से एग्जाम वाले फील देने वाला है। पूरे वीडियो को आपको ध्यानपूर्वक देखना है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपको बता दूं कि हमारे जितने भी स्टडी मटेरियल और नोट्स होते हैं जो कि खास करके उनहत्तरवीं BPSC एग्जाम के लिए डिजाइन है, वो सभी स्टडी नोट्स को आप BPSC Maker ऐप के माध्यम से डाउनलोड कर पाएंगे। जो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे हैं ये तमाम चीजें आपको BPSC Maker ऐप पर उपलब्ध कराई गई है। एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए और वहां से तमाम पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करके अपनी तैयारी को एक नई दिशा दे सकते हैं। इसके अतिरिक्त BPSC Maker ऐप पर आपके लिए टेस्ट सीरीज भी लॉन्च किया गया है। टेस्ट सीरीज की विशेषताओं का वर्णन यहाँ पे किया गया है। यह एक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज है जिसका पीडीएफ फाइल भी आपको उपलब्ध कराया जाता है, जहां पर आपको सारे प्रश्नों का समग्र विश्लेषण मिलता है। आपको ध्यान रखना ये BPSC के अकॉर्डिंग ही आपका ये टेस्ट सीरीज है और ये फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है। आपको ध्यान रखना BPSC Maker ऐप पर आप लोग विजिट कीजिए और आपको इस वाले कोर्स को परचेज करना है, जहां पर ये तमाम मटेरियल जो अभी आपने देखा वो सभी आपको इस कोर्स में मिलेगा। और कोर्स को परचेज करते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि कूपन कोड आपको अप्लाई करना है बी एम हंड्रेड। जब भी कूपन कोड वहां पे मांगे तो बी एम हंड्रेड डालिएगा, उसके बाद आपको भारी डिस्काउंट मिलेगा। एक लिमिटेड पीरियड ऑफर है, आप इस ऑफर का लाभ उठा के जरूर इस कोर्स को ज्वाइन कीजिए। निश्चित तौर पर आप यहां से अपने एग्जाम को लेकर के बेहतर तैयारी कर पाएंगे। इन सब के अतिरिक्त मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो current affairs का डेली क्लास हमारा चलता है यूट्यूब पर, तो उसका जो डेली और मंथली और ईयरली नोट्स आता है वो सभी आपको इस कोर्स में मिलने वाला है। चलिए इन सब बातों का ध्यान रखेंगे, जो भी छात्र इच्छुक होंगे जरूर ज्वाइन करेंगे। अब यहाँ पर हम आज के इस पहले टेस्ट की शुरुआत करते हैं। आपको ध्यान रखना है कि आपको कम से कम 33 प्रश्नों को सही सही हल करना है।
और आज के इस वीडियो का हमारा पहला प्रश्न है कि बिहार के वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी ने हाल ही में कितने रुपये का बजट पेश किया है। प्रत्येक प्रश्न में आपको पांच सेकंड का टाइम मिलेगा और इस दौरान आप अपना आंसर तय करेंगे कि आंसर क्या होगा, आंसर को काउंट करेंगे और कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। अब यहाँ पे बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पचासी करोड़ रुपए का बजट अभी हाल ही में बिहार के वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी द्वारा पेश किया गया है। अब यहां पर हम चलेंगे दूसरे प्रश्न पे। हमारा दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में आई आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड की एक रिपोर्ट के अनुसार किस देश में 2023 में वैश्विक विकास में 15% योगदान देने की क्षमता है। ये जो वीडियो आप यहाँ पर देख रहे हैं ये टेस्ट फॉर्मेट में है, इसीलिए किसी भी प्रश्न में यहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेनेशन नहीं देने वाला हूँ। हालांकि एक्सप्लेनेशन की बात करें तो इसका एक्सप्लेनेशन वाला पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर उपलब्ध कराया जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और साथ ही साथ इसका ऑनलाइन टेस्ट आपको BPSC Maker ऐप पर मिल जाएगा और वहां पर भी इसका पीडीएफ जो है वो उपलब्ध कराया जाएगा फ्री पीडीएफ वाले सेक्शन में। ध्यान रखना, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। अब इस प्रश्न के हम राइट आंसर की बात करें तो आईएमएफ की जो नवीनतम रिपोर्ट आई थी, इस रिपोर्ट के आधार पर यहाँ पे प्रश्न बनाया कि किस देश में 2023 में वैश्विक विकास में पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत योगदान देने की क्षमता है। तो इसके आधार पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भारत। चलते हम यहाँ पर अगले तीसरे प्रश्न पे। प्रश्न है कि हाल ही में लिखित पुस्तक Bipin the man behind the uniform के लेखक निम्न में से कौन है? बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि रचना विष्ट रावत, अर्थात ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट है। अगला चौथा प्रश्न है कि हाल ही में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार कौन सा देश आतंकवाद से सबसे अधिक प्रभावित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हालांकि इस वीडियो में जो भी प्रश्न आप देखेंगे वो सभी प्रश्न अपने आप में अति महत्वपूर्ण है, वो आपको देखकर भी अंदाजा लगेगा। तो जो नवीनतम रिपोर्ट आई थी जो अभी हाल ही में जारी हुई वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023, तो इसके आधार पर सबसे अधिक आतंकवाद से जो प्रभावित देश है ये है अफगानिस्तान, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। चलते हम चौथे प्रश्न पे। ये प्रश्न की हाल ही में 2023 के विश्व के महानतम स्थानों की टाइम सूची में किस भारतीय स्थान को शामिल किया गया है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए लद्दाख और ऑप्शन नंबर सी मयूरभंज, जो कि उड़ीसा में एक स्थान है। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है, दो विकल्प जब भी सही होगा तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई यानी कि उपयुक्त में से एक से अधिक। तो अभी हाल ही में टाइम सूची में जो भारतीय स्थानों को शामिल किया गया है विश्व के महानतम स्थानों की सूची में, ये लद्दाख और मयूरभंज को शामिल किया गया है। अगला हमारा छठा प्रश्न है कि 22 मार्च 2023 को बिहार का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया?
इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल ही में बिहार का 111वां स्थापना दिवस 22 मार्च 2023 को मनाया गया। और 111वें बिहार दिवस के थीम की बात करें तो इसका थीम था युवा शक्ति बिहार की प्रगति। जबकि 2021 में जो बिहार स्थापना दिवस मनाया गया था, 110वां स्थापना दिवस था, उसका थीम निर्धारित था जल जीवन हरियाली। daily current affairs की श्रृंखला के तहत हमने ये सारी जानकारी आपके साथ साझा किया है। अब यहाँ पर हमारा अगला सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य right to health bill pass करने वाला पहला राज्य बना है? तो अभी हाल ही में right to health bill pass करने वाला भारत का पहला राज्य जो बना है, इसका राइट आंसर होगा राजस्थान, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट हमारा आठवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस विद्वान ने हाल ही में एबेल पुरस्कार 2023 जीता है, यानी कि एबेल पुरस्कार एबेल पुरस्कार 2023 का विजेता कौन है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लुइस कैफरेली, जो कि अर्जेंटीना के रहने वाले हैं। ये आपको यहां से ध्यान रख लेना है। अब यहां पे हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। हमारा अगला होगा नवा प्रश्न। ये प्रश्न है कि यूनेस्को की हालिया रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की कितनी प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षित पेयजल नहीं है? तो यूनेस्को की नवीनतम रिपोर्ट के आधार पर दुनिया में 26% आबादी के पास सुरक्षित पेयजल उपलब्ध नहीं है। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर बी यहां पर इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं अगले हम दसवें प्रश्न पे। ये प्रश्न है कि कॉल बिफोर you dig नामक ऐप हाल ही में किनके द्वारा लॉन्च किया गया? तो अभी हाल ही में कॉल बिफोर you dig नामक ऐप को लॉन्च किया गया माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर है। अब यहाँ पे हमारा ग्यारहवां प्रश्न होगा कि हाल ही में 24 मार्च 2023 को मनाए गए विश्व टीबी दिवस यानी कि विश्व क्षय रोग दिवस 2023 की थीम क्या है, जो कि 24 मार्च 2023 को सेलिब्रेट हुआ है। इसका थीम यहाँ पर पूछा गया है। तो 2023 का जो इसका थीम होगा ये होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं, यानी कि yes we can end TB, ये इसका 2023 का निर्धारित थीम है। अतः इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला हमारा बारहवां प्रश्न होगा कि निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक का सदस्य बना है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ब्रिक्स के न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य अभी हाल ही में मिस्र बना है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किन्हें बिहार पर्यटन विभाग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है?
इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा बिहार के मधुबनी की लोक गायिका मैथिली ठाकुर को अभी हाल ही में बिहार पर्यटन विभाग का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। अगला चौदहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किनके द्वारा जमीनी स्तर पर नवाचारों यानी कि इनोवेशंस को बढ़ावा देने के लिए स्टोरीज ऑफ चेंज नामक पहल शुरू की गई है? तो स्टोरीज ऑफ चेंज नामक पहल की शुरुआत जो की गई है, सबसे पहले ये ध्यान रखिए इनोवेशंस को बढ़ावा देने के लिए इसकी शुरुआत हुई है और इसकी शुरुआत जो की गई है नीति आयोग के द्वारा किया गया है। और नीति आयोग बीपीएससी का एक फेवरेट टॉपिक है, कई बार यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बने हैं। हालांकि यहाँ पर आपको फिलहाल याद रखना है कि स्टोरीज ऑफ चेंज नामक पहल की शुरुआत नीति आयोग के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट हमारा पंद्रहवां प्रश्न है कि हाल ही में बिहार और झारखंड के मनरेगा मजदूरों के लिए कितनी राशि दैनिक मजदूरी के रूप में निर्धारित किया गया है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा बिहार और झारखंड के मजदूरों के लिए जो दैनिक राशि मंजूरी मिली है या फिर दैनिक राशि जो निर्धारित हुई है दैनिक मजदूरी के रूप में, तो आपको ध्यान रखना है ये दो सौ दस रुपये से बढ़ाकर ये दो सौ अट्ठाईस किया गया है। हालांकि यहाँ पर मैं आपको इस प्रश्न में थोड़ी सी जानकारी अवश्य देना चाहूंगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे अधिक मनरेगा मजदूरी प्रतिदिन के अनुसार हम बात करें तो ये आपको ध्यान रखना है हरियाणा में है तीन सौ सत्तावन रुपये प्रतिदिन। आपको ध्यान रखना है तीन सौ सत्तावन रुपये प्रतिदिन कहाँ पर है, हरियाणा में। जबकि बात करें सबसे कम की तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सबसे कम मात्र दो सौ इक्कीस रुपये निर्धारित है। जबकि बिहार की बात करें, बिहार और झारखंड की बात करें तो दो सौ अट्ठाईस रुपये ये निर्धारित हुए है हाल ही में। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर सोलहवां प्रश्न हो जाएगा कि हाल ही में आयोजित विश्व टीबी सम्मेलन दो हज़ार तेईस में बिहार के कितने जिलों को सम्मानित किया गया? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा बिहार के पांच जिलों को सम्मानित किया गया है। अब इन पांच जिलों की बात करें तो ये भी एग्जाम पर्पज से इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। हमने आपको जानकारी दिया था कि बिहार के मुजफ्फरपुर एवं समस्तीपुर को यहाँ पर जो टीबी सम्मेलन आयोजित हुआ था वाराणसी में दो हज़ार तेईस का, और आपको ध्यान रखना बिहार के मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर जिले को गोल्ड मेडल मिला था और सिवान जिले को सिल्वर तथा सारण और पूर्णिया जिले को ब्रॉन्ज मेडल मिला था। यानी कि कुल मिलाकर पांच जिलों को यहाँ पर सम्मानित किया गया। टीबी के मतलब कह सकते हैं इनको समाप्त करने की दिशा में, यानी कि जो टीबी उन्मूलन कार्यक्रम है इसमें उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए बिहार को यह सम्मान मिला था। नेक्स्ट यहाँ पर हमारा सत्रहवां प्रश्न है कि वुमेन्स प्रीमियर लीग का पहला संस्करण जो कि हाल ही में दो हज़ार तेईस में आयोजित हुआ था, किस टीम ने अपने नाम किया है? तो वुमेन्स प्रीमियर लीग दो हज़ार तेईस का खिताब भी हाल ही में मुंबई इंडियंस ने अपने नाम किया। किस टीम को हराकर अपने नाम किया ये भी पूछे जा सकते हैं। तो दिल्ली कैपिटल को हराकर मुंबई इंडियंस ने पहला संस्करण का खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट हमारा अठारहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे हाल ही में असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है?
सबसे पहले ये ध्यान रखिए असम के सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम क्या है। तो ये सबसे मतलब सर्वोच्च सम्मान का जो नाम है यह है असम वैभव, और 2023 में अभी हाल ही में तपन शैकिया को इस सम्मान से सम्मानित किया गया। जबकि पिछले वर्ष की बात करें तो पिछले वर्ष रतन टाटा को यह सम्मान दिया गया था। नेक्स्ट हमारा 19वां प्रश्न होगा कि निम्नलिखित में से कहां हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने गोरता शहीद स्मारक का उद्घाटन किया है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा गोरता शहीद स्मारक का उद्घाटन केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा अभी हाल ही में कर्नाटक में किया गया। नेक्स्ट हमारा बीसवां प्रश्न है कि हाल ही में इसरो ने one web India two mission के तहत कितने उपग्रहों यानी कि कितने सैटेलाइट को लॉन्च किया है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा एक साथ छत्तीस सैटेलाइट को भी हाल ही में इसरो ने लॉन्च किया है वन वेब मिशन इंडिया टू के तहत। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर इक्कीसवां प्रश्न होगा कि निम्नलिखित में से किनके द्वारा हाल ही में एक नए डिजिटल प्लेटफॉर्म सागर मंथन लॉन्च किया गया है? तो इस नए डिजिटल प्लेटफॉर्म सागर मंथन की बात करें तो केंद्रीय पत्तन पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा इसे लॉन्च किया गया। तो ऐसे में ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। बाईसवां प्रश्न है कि वार्षिक द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास कोंकण 2023 किन दो देशों के बीच आयोजित हुआ है? कोंकण जो युद्धाभ्यास है ये भारत और यूके अर्थात यूनाइटेड किंगडम के बीच आयोजित होता है। ऐसे में ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट तेईसवां प्रश्न है कि हाल ही में भारत का पहला केबल आधारित रेल पुल कहां बन रहा है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा तेईस का ऑप्शन नंबर सी यानी कि जम्मू कश्मीर में, जो कि ये भारत का पहला केबल आधारित रेल पुल है। नेक्स्ट चौबीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने हाल ही में 2023 बहरीन ग्रैंड प्रिक्स खिताब जीता है? इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा मैक्स वर्स्टेपन ने इस खिताब को अपने नाम किया है। अगला पच्चीसवां प्रश्न है कि इंडियन एयरफोर्स यूनिट की कमान संभालने वाली पहली महिला हाल ही में कौन बनी है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि शैलजा धामी अभी हाल ही में इंडियन एयरफोर्स की यूनिट की कमान संभालने वाली पहली महिला बनी है। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा छब्बीसवां प्रश्न होगा कि 8 अक्टूबर 2022 को जयप्रकाश नारायण की चौवालीसवीं पुण्यतिथि मनाई गई। बताएं कि निम्न में से किनको पदच्युत कराने के लिए उन्होंने संपूर्ण क्रांति नामक आंदोलन चलाया था।
तो संपूर्ण क्रांति नामक आंदोलन जो जयप्रकाश नारायण द्वारा चलाया गया था, ये इंदिरा गांधी को 1970 के दशक में पदच्युत कराने के लिए चलाया गया था, क्योंकि तत्कालीन जो प्रधानमंत्री थी भारत की वो थी इंदिरा गांधी। नेक्स्ट यहाँ पे हमारा सत्ताईसवां प्रश्न है कि हाल ही में 6 अक्टूबर 2022 को किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में पहला पक्षी महोत्सव आयोजित किया गया? यहाँ पर ये डेट आपको ध्यान रखना, ये डेट इस प्रश्न में इंपॉर्टेंट है। तो 6 अक्टूबर 2022 को कहाँ मनाया गया, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जम्मू कश्मीर में यह पहला पक्षी महोत्सव आयोजित किया गया। जबकि बात करें बिहार के दृष्टिकोण से, तो बिहार के जमुई में पहला पक्षी महोत्सव 2021 में करलव नाम से आयोजित हुआ था। जमुई के, जमुई में एक पक्षी अभ्यारण्य है नागी नकटी, और यहीं पर आयोजित हुआ था। और इसका पक्षी महोत्सव का जो नाम दिया गया ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिसे नाम दिया गया कलरव। नेक्स्ट हमारा अट्ठाईसवां प्रश्न है कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी द्वारा 14 नवंबर 2022 को आमस दरभंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी गई। बताएं कि यह एक्सप्रेसवे बिहार के कितने जिलों से होकर गुजरेगी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा 28 का ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बिहार के सात जिलों से होकर गुजरेगी। अब यहाँ पर सवाल उठता है कि ये सात जिले कौन कौन से, कहाँ से स्टार्ट होगी, कहाँ तक जाएंगे। तो सबसे पहले ये ध्यान रखें, यह एक्सप्रेसवे जो है ये एक सौ नवासी किलोमीटर लंबा है, जो कि आपको ध्यान रखना है दिल्ली कोलकाता एन एच नाइनटीन पर स्थित औरंगाबाद जिले के आमस से शुरू होकर बिहार का गया, जहानाबाद, पटना, वैशाली, समस्तीपुर और दरभंगा के नवादा गांव को ये जोड़ेगी। यानी कि कुल मिला के ये सात जिलों को कवर करेगी बिहार में। ये आपको यहाँ से ध्यान रख लेना है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सात जिले। उनतीसवां प्रश्न हमारा है कि राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से बिहार के किन शिक्षकों को या फिर किन शिक्षक को सम्मानित किया गया था। इस प्रश्न का हमारा दो विकल्प सही होगा, एक तो होगा निशी कुमारी और सौरभ सुमन। आपको ध्यान रखना है, इस आधार पर हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि उपयुक्त में से एक से अधिक। नेक्स्ट हमारा तीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के जल जीवन हरियाली अभियान को अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से हाल ही में सम्मानित किया गया है। इसका राइट आंसर होगा option number B, option number B नहीं बल्कि ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बिहार राज्य के जल जीवन हरियाली अभियान को अभी हाल ही में दिल्ली में अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया। ऑप्शन नंबर डी यानी कि बिहार इसका राइट आंसर होगा। इकतीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के सुंदरजा आम को हाल ही में जीआई टैग अर्थात जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है। बतलाइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो सुंदरजा आम संबंधित है मध्य प्रदेश से, यानी कि इसका राइट आंसर जो होगा ये होगा ऑप्शन नंबर ए अर्थात मध्य प्रदेश। ये प्रश्न की हाल ही में खबरों में रहा होपी जातीय समूह का संबंध किस देश से है? बतलाइए इसका राइट आंसर क्या होगा। होपी जातीय समूह का संबंध किस देश से है जो भी हाल ही में खबरों में थे? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि अमेरिका से ये संबंधित है। नेक्स्ट तैंतीसवां प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने हाल ही में 2022-23 के लिए सालाना अनुबंध का ऐलान किया है। अपने क्रिकेटरों के लिए बीसीसीआई ने सालाना अनुबंध का ऐलान किया है। इसके तहत क्रिकेटरों को जो राशि प्रदान की जाएगी इसे ग्रेड में डिवाइड किया गया है और प्रश्न पूछा गया कि बताएं कि इस संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है। हमने आपको विस्तार पूर्वक जानकारी दिया था, आपको बताना है कि विराट कोहली किस ग्रेड में, यानी कि यहाँ पर जो पूछा गया कौन सा कथन सत्य नहीं है, जो मिलान यहाँ पर दिया गया है आपको बताना है इसमें कौन सा मिलान सत्य नहीं है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको इसका राइट आंसर बता दूं कौन सा कथन इसमें सत्य नहीं है। तो दो विकल्प जो है रोहित शर्मा को जो ग्रेड ए, ये कथन हमारा असत्य है, और उसके बाद ईशान किशन सी प्लस, ये भी मतलब ये दो विकल्प यहाँ पे हमारा असत्य है। तो ऐसे में यही जो हमें पहचान करना था कि कौन सत्य नहीं है, तो ऐसे में जो इसका राइट आंसर होगा ये होगा सी और डी, और बीपीएससी के दृष्टिकोण से ऑप्शन नंबर ई यहाँ पर सत्य होगा। अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा क्लियर कर दूं कि विराट कोहली को ग्रेड ए प्लस में रखा गया है और वहीं पे बात करें इसके अतिरिक्त ग्रेड ए प्लस में रोहित शर्मा और इसके अतिरिक्त जसप्रीत बुमराह और रविंद्र जडेजा है। जबकि यहाँ पर जो आपने देखा केएल राहुल के बारे में, तो केएल राहुल को ग्रेड बी में है रखा गया है, तो ये कथन हमारा यहाँ पे सत्य था। जबकि हम बात करें बिहार के ईशान किशन की, तो ईशान किशन को रखा गया है ग्रेड सी में। और यहाँ पर बात करें ग्रेड ए प्लस में कितनी राशि दिया जाएगा, तो सात करोड़ की राशि प्रदान की जाएगी प्रत्येक वर्ष। ग्रेड बी की जब भी बात होगी तो तीन करोड़ की राशि प्रदान की जानी है। ग्रेड सी की बात करें तो ग्रेड सी में एक करोड़ की राशि प्रदान की जाएगी। ये तमाम चीजें यहाँ से आप लोग ध्यान रख लेंगे। चलते हम यहाँ पर अगले चौंतीसवें प्रश्न पे। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस राज्य के, यहाँ पर से छूट गया, तो निम्नलिखित में से किस राज्य के तंदूर लाल चने को हाल ही में जीआई टैग मिला है? तो इसका संबंध है तेलंगाना से। ऐसे में ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। पैंतीसवां प्रश्न है कि हाल ही की घोषणा के अनुसार सैटेलाइट स्पेक्ट्रम नीलामी करने वाला पहला देश कौन बनेगा? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारत इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट छत्तीस नंबर प्रश्न है कि दिसंबर 2022 में किस देश को संयुक्त राष्ट्र के महिला अधिकार समूह से निष्कासित कर दिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला।
तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा संयुक्त राष्ट्र के महिला अधिकार समूह से दिसंबर 2022 में ईरान को निष्कासित किया गया। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का राइट आंसर है। सैंतीसवां प्रश्न की हाल ही में पेटा इंडिया के पर्सन ऑफ द ईयर 2022 के रूप में किसे चुना गया है? तो PETA person of the year 2022 की बात करें तो इसका राइट आंसर होगा सोनाक्षी सिन्हा। ये अवार्ड पशु प्रेमियों को दिया जाता है प्रत्येक वर्ष। 2021 में ये दिया गया था आलिया भट्ट को। आपको जानकारी हमने दिया था, याद होगा आपको। नेक्स्ट अड़तीसवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस टीम ने हाल ही में वीवो प्रो कबड्डी लीग 2022 अर्थात इसका नवा सीजन जीत लिया है? तो ये नवा सीजन अभी हाल ही में जीता है जयपुर पिंक पैंथर्स ने, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आपको यहाँ पर इस बात का भी ध्यान रखना है कि ये किस टीम को हराकर अपने नाम किया है। तो पुनेरी पलटन को हराकर इस खिताब को भी हाल ही में जयपुर पिंक पैंथर्स ने अपने नाम किया। नेक्स्ट उनचालीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कितने वर्षों के बाद भारत ने या फिर भारत की सरगम कौशल ने मिसेज वर्ल्ड 2022 का खिताब जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 21 वर्ष बाद भारत की झोली में ये मिसेज वर्ल्ड का खिताब आया है 2022 में। पिछली बार 2001 में लॉस वेगस में ये प्रतियोगिता आयोजित हुई थी, हालांकि इस बार भी ये लॉस वेगस में ही आयोजित हुआ अमेरिका में। तो पिछली बार 2001 में जो प्रतियोगिता आयोजित हुई थी इसमें मिसेज वर्ल्ड का खिताब अदिति गोवित्रीकर ने अपने नाम किया था, यानी कि भारत को दिलाया था। अब चलते हैं यहाँ पर हम आज की इस वीडियो के अंतिम प्रश्न पे, जो कि हमारा चालीसवां प्रश्न है कि फीफा वर्ल्ड कप 2022 का खिताब निम्नलिखित में से किस देश ने जीता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बतलाइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अर्जेंटीना। ये जो फीफा वर्ल्ड कप 2022 आप देख रहे हैं इसका जो आयोजन हुआ था ये कतर में हुआ था, जहां पर अर्जेंटीना और फ्रांस के बीच फाइनल खेला गया और फ्रांस को हराकर अर्जेंटीना विजयी रहा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा। अब यहाँ पर 40 प्रश्नों में से कितने प्रश्नों को आपने सही सही हल किया है, आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए और वहां पर आप लिखिए कि आपने कितने प्रश्नों को सही सही हल किया। आप ईमानदारी पूर्वक लिखेंगे और आप खुद ही समझ पा रहे होंगे कि आगामी एग्जाम को देखते हुए आप कितने प्रिपेयर हैं। इस वीडियो को अगर आपने एकदम से हूबहू एग्जाम फॉर्मेट में लिया, जिस प्रकार से आपके उनहत्तरवीं BPSC एग्जाम में 40 प्रश्न current affairs के होते हैं, तो ये मान के चले आपकी यहाँ पर ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो हमने जो आपको कट ऑफ निर्धारित किया था कि 33, तो अगर आप 33 से अधिक प्रश्नों को यहाँ पर सही सही हल किए हैं तो निश्चित तौर पर आपकी जो तैयारी है वो उत्कृष्ट है और निश्चित तौर पर आपका सिलेक्शन होगा, ये यहाँ से ध्यान रखें। अगर आप यहाँ पर 33 से कम प्रश्नों को सही से हल कर पाए हैं तो ऐसे में आपको जरूरत है कि हमारे जो daily current affairs वाला जो क्लास चलता है उसको फॉलो कीजिए और जितने भी नोट्स अभी तक दिए गए हैं आप नोट्स के माध्यम से अपनी तैयारी को बेहतर कीजिए।
और हालांकि यहाँ पर हम बात करें इस टेस्ट सीरीज की तो ये रेगुलर इसी प्रकार से चलता रहेगा आपके एग्जाम तक। तो जितने भी छात्र current affairs की तैयारी में मजबूत नहीं है या फिर तैयारी को मजबूत करना चाह रहे हैं, इस श्रृंखला को आप लोग जरूर फॉलो कीजिएगा। और रही बात टेस्ट सीरीज की और साथ साथ हमारे स्टडी मटेरियल के बारे में जो जानकारी हमने आपको दिया था वो सभी प्राप्त करने के लिए BPSC Maker ऐप पर जाइए, विजिट कीजिए वहाँ पर। और आप वहाँ पर जब उनहत्तरवीं bpsc वाले कोर्स को परचेज करेंगे, आपको ध्यान रखना है BM hundred coupon code का इस्तेमाल करना है, जिसके बाद कोर्स में आपको चार सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा और मात्र और मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में बारह महीने की अवधि के लिए हमारे सारे मटेरियल को आप वहाँ से प्राप्त कर पाएंगे। यानी कि हमारा जितना भी मटेरियल होगा उसमें आपको कोई भी एडिशनल चार्ज अब देने की आवश्यकता नहीं होगी बारह महीने के लिए, यानी कि बारह महीने का आपका ये प्लान आपका एक्टिव होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर नेक्स्ट वीडियो की बात करें तो ये अगर आप लोग कहेंगे कि सर ये डेली अपलोड किया जाए तो निश्चित तौर पर हम आपके लिए ये वीडियो श्रृंखला डेली लाएंगे। तो ये अब आपके हाथ में है, आप लोगों को डेली चाहिए, अल्टरनेट में चाहिए, आप लोग कमेंट करके ये जरूर बतलाइएगा। और इस वीडियो में आपने कितने प्रश्नों को हल किया ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कमेंट करना, सभी लोग कमेंट करेंगे। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।